Hello My Dear Friend, आप सभी का स्वागत है S.K SIR YouTube channel पे। आज हम लोग 10th क्लास का जो मैथ है, 10th क्लास मैथ में जो चैप्टर नंबर फर्स्ट है यानी वास्तविक संख्या, उसका पार्ट फाइव करने वाले हैं। उसका पार्ट आज फाइव करने वाले हैं और पार्ट फाइव में ये सीखने वाले हैं कि root two, root three, root five एक अपरिमेय संख्या है। तो है तो हम जानते हैं, लेकिन उसको सिद्ध करके देखना है। रूट टू, रूट थ्री एक अपरिमेय संख्या है तो उसको किया जाता है, वो किस तरह से वो रूट टू एक अपरिमेय संख्या सिद्ध करना है इस वीडियो में, क्योंकि बिहार बोर्ड में रूट सिद्ध करने के लिए पूछता है कि रूट टू एक अपरिमेय संख्या सत्यापित कीजिए कि रूट टू एक अपरिमेय संख्या। चलिए आज वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले उसको सीखने से पहले आप लोगों को समझना पड़ेगा सहअभाज्य संख्या की। सहअभाज्य संख्या, सहअभाज्य संख्या आप लोगों को अगले वीडियो में बताए थे सहअभाज्य संख्या की, सहअभाज्य संख्या किसे कहते हैं। तो सबसे पहले सहअभाज्य संख्या समझिए। सहअभाज्य संख्या वैसी दो संख्या को कहते हैं का केवल एक अपवर्तक हो और एक से ही विभाजित हो, उसे सहअभाज्य संख्या कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे समझिएगा, तो मान लीजिए यहाँ बारह लिखा हुआ, ये मान लीजिए यहाँ पे लिखा हुआ है पंद्रह, एक एक संख्या लिखा हुआ है, यहाँ दूसरा एक ठो दे देते हैं। मान लीजिए पंद्रह है और यहाँ पे लिखा हुआ ये आठ लिखा हुआ, तो ये दोनों संख्या में, ये दोनों संख्या में कौन सा अभाज्य संख्या है और कौन सा अभाज्य संख्या नहीं है, आप लोग बताइए कौन सा अभाज्य संख्या है कौन नहीं है। तो इसको चेक करने के लिए करना क्या पड़ता है, चेक करने के लिए देखिए बारह कितना कितना कट रहा है, तो सबसे पहले चेक कीजिए बारह एक से कटेगा, दो से कटेगा, तीन से कटेगा और चार से कटेगा और छह से भी कटेगा और बारह से भी कटेगा। और पंद्रह देखिए पंद्रह किससे किससे कटेगा, एक से कटेगा, तीन से कटेगा और पांच से कटेगा और पंद्रह से कटेगा। मतलब जो पंद्रह है एक से, तीन से, पांच से, पंद्रह सबसे कटेगा। और यहाँ पे देखिए अब इसमें तो पता चल गया कि ये बारह इससे कट रहा है और पांच पंद्रह जो है इससे कट रहा है। अब इसमें कॉमन देखिए कि कॉमन में कौन कौन सा मैच खा रहा है, तो कॉमन में यहाँ देखिए एक भी मैच खा रहा है, कॉमन में यहाँ तीन भी मैच खा रहा है। बोले थे वैसी दो संख्या जिसका केवल एक अपवर्तक हो और एक से ही कटे, तो यहाँ पे देखिए तीन भी मिल गया और एक भी मिल गया, तो ये जो संख्या है ये सहअभाज्य संख्या नहीं, ये सहअभाज्य संख्या नहीं है। तो अब इसको चेक करते हैं कि ये सहअभाज्य संख्या है कि नहीं। तो अब ये देखिए कितना कितना कट रहा है, ये पंद्रह कितना कितना कटेगा, एक से कटेगा, फिर तीन से कटेगा और पांच से कटेगा और फिर पंद्रह से कटेगा। और आठ देखिए कितना कितना कटेगा, एक से कटेगा, दो से कटेगा, चार से कटेगा और फिर आठ से कटेगा। अब इसमें कॉमन देखिए कहीं एक से ज्यादा तो नहीं कट रहा है, तो अब देखिए यहाँ पे एक से तो कट ही रहा है, एक से सब कटता है, जितना भी दुनिया में संख्या एक से सब कटता है, लेकिन एक के अलावा देखिए किसी से भी नहीं मैच खा रहा है। ये तीन से कट रहा है तो ये दो से कट रहा है, यानी मैच खाना चाहिए। मतलब ऐसी दो संख्या अगर मैच खा गया, इसमें देखिए क्या हुआ था, ये तीन दोनों को काट रहा था और एक तो काटता ही काटता, लेकिन तीन भी काट रहा था, इसीलिए सहअभाज्य संख्या नहीं हुआ। लेकिन इसमें देखिए केवल एक ही है जो इन दोनों को काट रहा है, तो अर्थात ये संख्या सहअभाज्य संख्या, ये क्या है, सहअभाज्य संख्या है। तो सहअभाज्य संख्या का यूज होगा जब हम रूट टू एक अपरिमेय संख्या सिद्ध करेंगे तो। और देखिए किसका यूज होगा, और ये एक यूज होगा, ये एक प्रमेय यूज होगा। अगर कहीं पे लिखा हो, अगर इस तरह से लिखा हो, अगर मान लीजिए यहाँ पे तीन लिखा हुआ है, यहाँ पे तीन स्क्वायर लिख देते हैं, ठीक। तो यहाँ पे देखिए ये तीन जो है वो तीन के स्क्वायर को विभाजित करेगा, यानी पूरा पूरी काट देगा, मतलब तीन का स्क्वायर करिएगा तो कितना आएगा नौ। यदि नौ में तीन से भागा दीजिएगा, यदि नौ में तीन से भागा दीजिएगा तो पूरा पूरी कट जाएगा, दो दम, दो दम कटेगा। तो ये एक छोटा सा उपप्रमेय है, ये कहता है क्या कि अगर यदि तीन या तीन यदि तीन के स्क्वायर को विभाजित करता है, यानी पूरा पूरा उसको काट देता है, तो ये तीन क्या करेगा, तीन को भी, भी काटेगा। ये जो तीन है इसको भी काटेगा और इसके स्क्वायर को काट रहा है तो इसको भी विभाजित करेगा। यदि इसके स्क्वायर को विभाजित करता है तो इस पावर लगा है उसको विभाजित करेगा। ये कहता है एक छोटा सा ऊपर में है। देखिए अगर एक छोटा एग्जांपल देखिए, मान लीजिए पांच है, अगर यदि पांच ये पांच स्क्वायर को विभाजित करता है, तो पांच स्क्वायर को विभाजित कर रहा है तो ये जो पांच है ये पांच को विभाजित करेगा, यानी पांच में भी भागा देंगे तो पूरा पूरी लग जाएगा और पांच के स्क्वायर में भी भागा देंगे तो पूरा पूरी लग जाएगा। एक छोटा सा ऊपर में इसका भी यूज होगा इस चैप्टर में, इसको जब सिद्ध करेंगे तो। तो अब देखिए क्वेश्चन क्या कहता है कि रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, साबित करना है कि एक अपरिमेय संख्या है। तो हम लोग जब भी रूट या तो रूट थ्री या तो रूट फाइव जब शुद्ध करेंगे कि रूट थ्री या तो रूट थ्री या तो रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है, तो सबसे पहले मानेंगे, मानेंगे उल्टा मानेंगे, तो उसको उल्टा मान लेंगे और गलत अंत में गलत साबित कर देंगे। और देखिए सबसे पहले मानेंगे कि एक परिमेय संख्या, रूट टू एक परिमेय संख्या, अगर रूट थ्री प्रूव करते हैं तो मानते हैं रूट थ्री एक परिमेय संख्या। अगर रूट फाइव मान, रूट फाइव अगर को सिद्ध करते हैं कि रूट फाइव एक परिमेय संख्या है तो उसको मानते हैं कि रूट फाइव एक परिमेय संख्या है। मतलब जब भी मानना है तो उल्टा ही मानना है। और फिर पुनः माना, यहाँ पे लिखिएगा पुनः माना, पुनः माना में क्या लिखिएगा, पुनः माना मानिएगा कि रूट टू बराबर ए बटा बी, रूट टू बराबर ए बटा बी। अगर रूट थ्री प्रूव करते तो रूट थ्री बराबर ए बटा बी करते और लिखते जहां ए और बी साभाज्य संख्या है, जहां ए तथा बी साभाज्य संख्या है। साभाज्य संख्या का मतलब हुआ कि जो ए और बी है केवल एक से ही कट रहा है, केवल एक से ही कट रहा है, एक से अलावा किसी संख्या से नहीं कट रहा है। तो अब इसको सोल्व कीजिए, सोल्व करने के बाद आप लोग लिखिएगा, यहाँ से सोल्व कीजिए, बी को गुना कीजिए इससे, इस एक है तो गुना कीजिए तो कितना होगा root two B, root two two B. अब फिर बराबर कितना आ जाएगा, ए को गुना कीजिएगा एक से, कितना होगा ए, ए आ जाएगा। अब क्या कीजिएगा, आप दोनों तरफ वर्ग करने पे, यहाँ पे लिखिएगा दोनों तरफ वर्ग करने पे, पे देखिए पावर बी पे पावर नहीं, बी को गुना कीजिएगा रूट टू से तो कितना आएगा रूट टू बी, टू और बी आएगा, ठीक ना, रूट टू और बी आएगा। ए को गुना कीजिएगा एक से, ए आएगा। अब दोनों तरफ वर्ग करने पे, अब लिखिएगा दोनों तरफ वर्ग करने पे, दोनों तरफ वर्ग करने पर, दोनों तरफ वर्ग करने पर।
वर्ग करने पर अब दोनों साइड हम लोग क्या करेंगे, इसमें वर्ग करेंगे। तो वर्ग करेंगे तो रूट टू, रूट टू यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, रूट टू और बी, इसका जब होल स्क्वायर करेंगे यानी वर्ग करेंगे तो कितना आएगा, रूट टू को जब वर्ग करेंगे तो रूट टू गुना रूट टू कितना होगा, रूट रूट टू गुना रूट टू बराबर कितना आएगा, टू। रूट टू गुना जब रूट टू करेंगे तो कितना आएगा, टू। अब बी को जब स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा, बी स्क्वायर। तो यहाँ पे कितना आएगा, टू बी स्क्वायर, इधर कितना हो जाएगा, ए का स्क्वायर करेंगे तो ए स्क्वायर। तो मान लेंगे, तो मान लेंगे समीकरण एक। तो क्या मान लेंगे, समीकरण एक। समीकरण एक से देखिए यहाँ पे क्या रहा हो रहा है, ये जो दो है यहाँ पे लिखिएगा, ये दो जो है ए स्क्वायर को विभाजित करता है, ये दो ए स्क्वायर को विभाजित करता है, अतः दो ए को विभाजित करेगा। दो ए स्क्वायर को विभाजित कर रहा है यानी पूरा पूरी काट रहा है, तो क्या करेगा, दो ए को विभाजित करेगा। यहाँ पे लिखिएगा दो ए स्क्वायर को विभाजित कर रहा है, ए स्क्वायर को विभाजित कर रहा है, हम इस शॉर्ट में लिख रहे हैं दो ए स्क्वायर को विभाजित करता है तो दो है वो ए को विभाजित करेगा, ए को विभाजित करेगा। ये आप लोग लिखिएगा यहाँ पे, फिर से सुन लीजिए, यदि दो ए स्क्वायर को विभाजित करता है तो ए ए को विभाजित करेगा। इस समीकरण का मतलब यही है, यहाँ पे लिख दीजिएगा हिंदी में भी लिखिएगा तो चलेगा, लेकिन लिखिएगा तो ज्यादा बेटर होगा। अब क्या कीजिएगा, इतना करने के बाद आप मानिएगा, मानिएगा क्या, रूट टू अगर सिद्ध कर रहे हैं तो मानेंगे ए बराबर ए बराबर टू सी, ए बराबर टू सी। यदि हम प्रूव करते रूट थ्री को परिमेय तो मानते ए बराबर रूट फाइव को प्रूव करते तो मानते ए बराबर फाइव सी। तो क्या करना था, मानना था। यहाँ पे फिर से क्या कीजिएगा, मानिएगा, माना ए बराबर टू सी। अब इस मान को समीकरण एक में रखिएगा, अब इस मान को समीकरण एक में रखिए, इस मान को समीकरण एक में यहाँ पे रख दीजिए। अब जैसे ही रखिएगा तो कितना होगा, ये टू बी स्क्वायर तो रहेगा ही रहेगा। अब यहाँ पे रखिएगा तो कितना ए स्क्वायर है, तो यहाँ पे इसका होल इसका स्क्वायर हो जाएगा, यानी टू सी का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर हो जाएगा, होल स्क्वायर, टू का स्क्वायर चार हो जाएगा, सी का स्क्वायर कीजिएगा तो सी स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे कितना आएगा, फोर सी स्क्वायर, यहाँ पे कितना आ जाएगा, फोर सी स्क्वायर। यहाँ पे देखिए टू से इसको काटिएगा तो दो दम कट जाएगा। अब इसको ये साइड ले लाइए तो कितना होगा, two C square, two C square बराबर कितना आ जाएगा, B square, two C square बराबर आ जाएगा बी स्क्वायर। इसको मानिएगा समीकरण दो, इसको मान लीजिएगा समीकरण दो, तो क्या मानिएगा समीकरण दो, ये क्या है समीकरण एक। तो समीकरण दो में क्या आ गया, देखिए यहाँ पे क्या आ गया, टू, ये टू क्या कर रहा है, बी स्क्वायर को विभाजित कर रहा है। यहाँ पे लिखिएगा टू बी स्क्वायर को विभाजित करता है, अतः दो बी को भी विभाजित करेगा, मतलब जो टू है वो बी स्क्वायर को विभाजित कर रहा है तो टू बी को विभाजित करेगा। ये बात यहाँ लिख दीजिएगा। समीकरण से क्या पता चलता है, इस समीकरण यहाँ पे पता चलता है।
अगर नहीं भी लिखिएगा तो कोई दिक्कत नहीं, इस तरह से बना लीजिएगा। ये समीकरण, ये जो है ना, ये समीकरण इस तरह लिखा हुआ है, गणित के रूप में लिखा हुआ। अगर हिंदी में लिखना चाहता है तो इसको ये लिखिएगा कि टू ए स्क्वायर को विभाजित कर रहा है तो दो ए को विभाजित करेगा, यहाँ पे दो बी स्क्वायर को विभाजित कर रहा है तो दो बी को विभाजित करेगा। तो अब देखिए क्या आ गया, हम माने थे, हम माने थे कि ए और बी साभाज्य संख्या, ए और बी साभाज्य संख्या है, लेकिन समीकरण एक तथा दो से क्या आ गया कि ए तथा बी को जो विभाजित करने वाला है दो भी आ गया, मतलब दो से भागा दीजिएगा ए और बी में तो पूरा पूरी कट जाएगा। ये बात कौन बता रहा है, ये समीकरण एक और समीकरण दो बता रहा है। समीकरण एक और समीकरण दो ये कह रहा है कि ए और बी को दो विभाजित कर रहा है, दो भी विभाजित कर रहा है पूरा पूरा, और एक तो करता ही करता था, लेकिन अब देखिए और ए और बी को अब एक विभाजित कर रहा है और दो दोनों विभाजित कर रहा है, तो ए और बी साभाज्य संख्या नहीं है, ए और बी साभाज्य संख्या, साभाज्य संख्या को केवल एक ही विभाजित कर सकता है। यहाँ पे हम क्या माने थे कि ए और बी साभाज्य संख्या है, लेकिन यहाँ पे क्या निकल के आ गया समीकरण एक तथा दो से कि ए और बी साभाज्य संख्या नहीं है, ए और बी साभाज्य संख्या नहीं है। तो अब लिखेंगे समीकरण एक तथा दो से, समीकरण एक तथा दो से स्पष्ट है कि ए और बी साभाज्य संख्या, साभाज्य संख्या नहीं है। ए और बी क्या, ए और बी, ए और बी साभाज्य संख्या, ए और मतलब लिखिएगा समीकरण एक तथा दो से स्पष्ट होता है कि ए और बी साभाज्य संख्या नहीं है, ए और बी साभाज्य संख्या नहीं है, ए और बी साभाज्य संख्या नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये दो से विभाजित हो रहा है। अब लिखिएगा नीचे, अतः हमारी मान्यता गलत है, अतः हमारी मान्यता, अतः हमारी मान्यता गलत है, अतः हमारी मान्यता गलत है, क्योंकि हमने माने थे इसको क्या, ए और बी साभाज्य संख्या, लेकिन क्या आ गया, एक साभाज्य संख्या नहीं आ गया, क्योंकि ये दो से विभाजित हो रहा है। तो यहाँ पे मानिएगा अतः हमारी मान्यता, अतः हमारी मान्यता गलत है, हमको भी माने थे परिमेय संख्या, तो अब इसलिए क्या हो जाएगा, इसलिए ये रूट टू एक अपरिमेय संख्या, रूट टू एक अपरिमेय संख्या, रूट टू एक अपरिमेय संख्या हो गया ये प्रूव्ड। बस इतना ही करना था, बस इतना ही करना था। अब हो गया ये क्या प्रूव्ड। क्या कीजिएगा, सबसे पहले जिसको भी प्रूव्ड करने के लिए बोलेगा इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब जिसको भी एक प्रूव्ड करने बोलेगा कि रूट थ्री एक अपरिमेय संख्या है, तो सबसे पहले रूट टू को समझ लीजिए कैसे क्या लिखना है। सब पे खाली यहाँ पे टू टू है तो वहां पे थ्री थ्री बैठा दीजिएगा, जहाँ पे फाइव को बोलेगा तो फाइव फाइव बैठा दीजिएगा। सबसे पहले क्या कीजिएगा, उल्टा मानिएगा, माना रूट टू एक परिमेय संख्या, सबसे पहले मानिएगा माना रूट टू एक परिमेय संख्या, और पुनः माना रूट टू बराबर ए बटा बी, रूट टू बराबर ए बटा बी, यहाँ ए और बी साभाज्य संख्या, साभाज्य संख्या है। और फिर इसको गुना कीजिएगा टू गुना बी गुना रूट टू बराबर कितना होगा, रूट टू बी बराबर ए गुना वन, ए हो गया। अब दोनों तरफ वर्ग कर दीजिएगा, जब इसका स्क्वायर कीजिएगा तो कितना होगा टू बी स्क्वायर, इसको स्क्वायर करेंगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा। इसको मान लीजिएगा समीकरण है। गणितीय रूप में कह रहा है, गणितीय रूप में लिखा हुआ है कि ये जो दो है वो ए स्क्वायर को विभाजित कर रहा है, ए स्क्वायर को विभाजित कर रहा है, तो दो है वो ए को भी विभाजित करेगा। ये बात हिंदी में भी यहाँ लिख सकते हैं, नहीं भी लिखिएगा तो कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पे लिखिएगा माना, माना ए बराबर सी, ए बराबर सी। अब इस मान को समीकरण एक में रखिए, इस मान को समीकरण एक में एक जगह पे रख दीजिए। अब जैसे रखेंगे तो ये तो यहीं रह जाएगा, लेकिन एक जगह पे रखेंगे कितना टू सी, तो टू सी रखेंगे तो टू, टू सी का होल स्क्वायर हो जाएगा, तो टू सी का होल स्क्वायर करेंगे तो टू का स्क्वायर चार आ जाएगा और सी का स्क्वायर करेंगे तो सी स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ देखिए दो से दो कट गया, अब आ गया टू सी स्क्वायर बराबर, इसको इधर ले लाए तो टू सी स्क्वायर बराबर बी स्क्वायर। अब समीकरण ये दो कह रहा है कि ये जो दो है बी स्क्वायर को विभाजित करता है तो दो बी को भी विभाजित करेगा, विभाजित करेगा। अतः क्या आ गया कि ए और बी को अब दो भी विभाजित कर रहा है, मतलब दो से भागा देंगे ए और बी में तो ए और बी भी कट जाएगा। तो हम ये कह सकते हैं कि हमने जो माना था कि ए और बी सहभाज्य संख्या है वो सहभाज्य संख्या नहीं है, अतः हमारी मान्यता गलत है, इसलिए रूट टू एक अपरिमेय संख्या है। बस इतना ही। अगर मान लीजिए फाइव आ गया तो फाइव में भी इतना ही करना है, फाइव में भी क्या करना है, इतना ही करना है। अगला क्वेश्चन देखिए फाइव वाला ही है, अगला क्वेश्चन फाइव वाला है, तो हम क्या करते हैं जहां जहां पे रूट टू है वहां वहां पे क्या फाइव कर देते हैं। देखिए ध्यान से देखिए, इस तरह से आप लोग बनाइएगा। देखिए हमको यहाँ पे क्या फाइव का प्रूव करना है तो यहाँ पे क्या कर दीजिए फाइव, यहाँ पे क्या कर दीजिए फाइव। माना रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, पुनः माना रूट फाइव बराबर रूट फाइव बराबर ए बटा बी, ए बटा बी, जहां ए और बी सहभाज्य संख्या है। अब यहाँ पे गुना कीजिएगा, अब यहाँ पे क्या कीजिएगा गुना कीजिएगा, गुना करने के बाद यहाँ पे कितना आएगा रूट फाइव, फाइव बी बराबर कितना आएगा ए। अब दोनों तरफ क्या कर कीजिएगा वर्ग, तो वर्ग करेंगे तो रूट फाइव, रूट फाइव और बी, रूट फाइव और बी का जब स्क्वायर कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, इसको स्क्वायर करने का रूट, रूट फाइव का वर्ग कितना होगा, रूट हट जाएगा, कितना आएगा फाइव। अब बी स्क्वायर का बी स्क्वायर कीजिएगा तो बी स्क्वायर, बी का जब वर्ग कीजिएगा तो बी स्क्वायर आ जाएगा। यहाँ पे क्या आ जाएगा फाइव बी स्क्वायर, क्या आ जाएगा फाइव बी स्क्वायर, और यहाँ पे ए स्क्वायर होगा, तब समीकरण एक होगा। इस बार क्या कर रहा है, ये जो फाइव है, ये जो फाइव है ए स्क्वायर को विभाजित करता है, ये फाइव ए स्क्वायर को विभाजित करता है तो फाइव ए को भी विभाजित करेगा, ठीक। तो यहाँ पे कितना, अब जो यहाँ पे मानेंगे क्या मानेंगे, ए बराबर फाइव सी, ए बराबर फाइव सी, ए बराबर मानेंगे फाइव सी मानेंगे। अब जैसी फाइव सी मानेंगे तब अब फाइव सी को क्या रखेंगे समीकरण एक में रखने पे, फाइव सी को समीकरण एक में एक जगह पे रखने पे, तो यहाँ पे कितना आएगा फाइव स्क्वायर तो, तो जो तो लिख दिए, और फिर यहाँ पे देखिए फाइव सी को यहाँ पे रखिएगा तो फाइव सी का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर, फाइव सी का होल स्क्वायर, पांच का स्क्वायर कीजिएगा तो पच्चीस आएगा, सी के होल स्क्वायर कीजिएगा तो कितना आएगा, सी स्क्वायर आएगा। यहाँ पे कितना हो जाएगा पच्चीस सी स्क्वायर, पच्चीस सी स्क्वायर। तो ये पांच से काटिए इसको, कितना दम कटेगा, पांच दम कटेगा, कितना आ गया बी स्क्वायर बराबर फाइव सी, बी स्क्वायर बराबर फाइव सी। अब इस फाइव सी को ये साइड ले लाइए, फाइव सी को ये साइड ले लाइए, कितना हो जाएगा फाइव सी स्क्वायर बराबर बी स्क्वायर। ये हो गया समीकरण आपका दो, ये हो गया समीकरण दो, ये क्या हो गया समीकरण दो। अब समीकरण दो क्या कह रहा है, ये जो पांच है बी स्क्वायर को विभाजित करता है, बी स्क्वायर को विभाजित करता है, ये जो पांच है बी स्क्वायर को विभाजित करता है तो पांच बी को भी विभाजित करेगा। तो अब समीकरण एक तथा दो से ये बात आ गया कि ए और बी को अब इस बार पांच विभाजित कर रहा है, कौन कौन विभाजित कर रहा है, पांच विभाजित कर रहा है, और पांच विभाजित कर रहा है इसका मतलब ए और बी फिर से साभाज्य संख्या नहीं है, कि ए तो कर ही रहा था, पांच भी करने लगा, इसलिए ए तथा बी, फिर यहाँ पे लिखिएगा समीकरण एक तथा दो से स्पष्ट है कि ए और बी साभाज्य संख्या नहीं है, अतः हमारी मान्यता गलत है। अब यहाँ पे सिर्फ टू की जगह पे लिख दीजिएगा रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या, इसलिए रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या। रूट सेवन को भी बोलेगा तो इसी तरह कीजिएगा, जितना भी बोले इसी तरह कीजिएगा, कुछ नहीं बदलना है, जहां पे फाइव है वहां पे सेवन कर दीजिएगा। लेकिन अब देखिए इससे एक्स्ट्रा क्वेश्चन आता है, इसको भी प्रूव करके बता दिए। अब देखिए इस तरह का क्वेश्चन आए, यदि इस तरह से क्वेश्चन आए कि three plus two root five, three plus two root five एक अपरिमेय संख्या है, इसको साबित करना है। सबसे पहले इसमें देखिए कि रूट वाला कौन है, रूट कितना है फाइव है, यहाँ पे कितना है रूट फाइव है, तो रूट फाइव को सबसे पहले आप लोगों को प्रूव करना पड़ेगा कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या, यहाँ पे जिस तरीका से किए देखिए इसको जो प्रूव किए ना रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या, तो उस उस क्वेश्चन में भी हमको करना पड़ेगा इतना बात, इतना बात तो शुरुआत से करना ही पड़ेगा, इतना बात शुरुआत से करना पड़ेगा कि माना रूट फाइव एक परिमेय संख्या है, माना पुनः माना रूट फाइव बराबर ए बटा बी, जहां ए और बी साभाज्य संख्या है, तो गुना कीजिएगा दोनों तरफ वर्ग करने पे, दोनों तरफ वर्ग करने पे, और फिर ये आएगा और समीकरण एक यहाँ पे होगा, और सेम टू इसी तरह से प्रूव करते जाना है। और यहाँ पे ए बराबर फाइव सी मानिएगा और फाइव सी को मान समीकरण एक में रखिएगा, एक में रखने के बाद इसको हल कीजिएगा और ये समीकरण दो आएगा, और यहाँ लिखिएगा समीकरण एक तथा दो से स्पष्ट है कि ए और बी साभाज्य संख्या नहीं है, अतः हमारी मान्यता गलत है, इसलिए रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। इतना करना पड़ेगा इस क्वेश्चन में भी, इस क्वेश्चन में भी आप लोगों को इतना करना पड़ेगा पहले, इसके बाद उतना करने के बाद अब उसके नीचे लिखिएगा, इतना करने के बाद, इतना करने के बाद आप लोग यहाँ लिखिएगा, फिर से यहाँ लिखिएगा, फिर से यहाँ पे क्या लिखिएगा, देखिए यहाँ पे क्या लिखे, फिर से ये लिखिएगा यहाँ पे, अब लिखिएगा शुरुआत में उसके नीचे, वहां रूट फाइव जहाँ पे प्रूव कर चुके थे उसके नीचे लिखिएगा पुनः माना three plus two root five एक परिमेय संख्या। अब लिखिएगा ऊपर में पुनः माना three plus two root five एक परिमेय संख्या है, और मानिएगा माना, नीचे लिखिएगा माना three plus three plus two root five बराबर एम बटा एन, एम बटा एन मानिएगा, और जहां एम और एन क्या रहेगा, साभास संख्या, जहां एम और एन साभास संख्या। अब इसको हल कीजिए, अब इसको क्या कीजिए, हल कीजिए। अब इसको गुना कीजिए, एन गुना कीजिए, एन को गुना कीजिए इससे, एक है एन गुना इतना कीजिएगा तो कितना आएगा थ्री, फिर ये एन इसके साथ गुना होगा प्लस कितना होगा टू रूट फाइव एन बराबर कितना आएगा, ये एम गुना हो जाएगा वन से, कितना आएगा एम। तो अब आपको रूट फाइव को एक साइड रखना है और बाकी सबको एक साइड रखना है। यहाँ पे देखिए ये रूट फाइव को यहाँ रहने दीजिए, टू रूट कितना है two root five n, root five n बराबर वो साइड ले जाइए तो एम माइनस कितना हो जाएगा three n, m minus three n. अब हमको क्या करना है, सिर्फ फाइव को एक साइड रखना है। यहाँ पे क्या रखिए रूट फाइव, रूट फाइव बराबर कितना होगा एम माइनस एन बटा ये कितना जाएगा, ये टू और एन क्या जाएगा नीचे, एन क्या आ जाएगा नीचे। अब देखिए यहाँ से अब क्या आ गया, अब क्या आ गया रूट फाइव बराबर इतना आ गया, रूट फाइव बराबर इतना आ गया। अब नीचे लिखिएगा कि हम सिद्ध कर चुके हैं कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। इस क्वेश्चन में हम सबसे पहले क्या सिद्ध किए थे कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या और रूट फाइव बराबर कितना आ गया इतना, रूट फाइव बराबर कितना आ गया इतना, और इतना ये संख्या आया कहाँ से, इसी संख्या से आया। ये संख्या कहाँ से आया था, इसी संख्या से जब गुना किए थे तब आया था। तब यहाँ पे लिखिएगा, अब नीचे लिखिएगा, नीचे लिख देते हैं, नीचे लिखिएगा कि, कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या, रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। यहाँ पे लिखिएगा रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है, क्योंकि हमने शुरुआत में ही प्रूव किए थे रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या, इसीलिए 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 क्या होगा m minus m minus three n बटा two n, m minus three n बटा टू एन ही एक अपरिमेय संख्या होगा, एक अपरिमेय अपरिमेय संख्या होगा, अपरिमेय संख्या होगा, एक अपरिमेय संख्या होगा। देखिए रूट थ्री मतलब m माइनस थ्री एन बटा टू एन, ये भी एक क्या होगा, अपरिमेय संख्या होगा। लेकिन ये आया कहाँ से, ये आया था इसी से, ये आया था इसी से। अतः यहाँ पे लिखिएगा, नीचे लिखिएगा एक अपरिमेय संख्या होगा। अतः अतः यहाँ पे लिखिएगा three plus two root five को, टू रूट फाइव को परिमेय संख्या मानना, परिमेय संख्या मानना, मानना विरोधाभास उत्पन्न होता है, विरोधाभास।
विरोधाभास उत्पन्न होता है, विरोधाभास उत्पन्न होता है। क्या लिखेगा, अतः हमको ये जो माने हैं three plus two root five को परिमेय संख्या मानना विरोधाभास उत्पन्न होता है, अर्थात या तो अतः लिखिएगा, अतः three plus two root five एक अपरिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है, एक अपरिमेय संख्या है। आप लोग यहाँ क्या ये भी क्वेश्चन प्रूव्ड हो गया, लेकिन इस क्वेश्चन को प्रूव करने से पहले आप लोग प्रूव कीजिएगा रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या। फिर से सीख लीजिए इस क्वेश्चन को शुरुआत से कैसे बनाएंगे, फिर से एक बार देखिए, इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसके बाद फिर से शुरुआत से देखिए कि क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे। सबसे पहले रूट फाइव को प्रूव करना पड़ेगा, तो भी भूल जाइए क्वेश्चन को भूल जाइए, वही क्वेश्चन में आप लोगों को सबसे पहले रूट फाइव को सिद्ध करना पड़ेगा कि रूट फाइव भी एक परिमेय संख्या अपरिमेय संख्या है। सबसे पहले मानिएगा रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है, रूट फाइव बराबर ए बटा बी, जहां ए और बी साभाष्य संख्या है। इसके बाद गुना कीजिएगा दोनों तरफ वर्ग करने पर, वर्ग करने के बाद समीकरण एक आएगा। समीकरण एक, एक क्या कर रहा है, ये पांच ए स्क्वायर को विभाजित करता है तो पांच ए को विभाजित करेगा। और फिर मानिएगा ए बराबर फाइव सी, और ये फाइव सी को समीकरण एक में रखिएगा। समीकरण एक में रखने के बाद समीकरण ये दो आएगा। ये समीकरण दो क्या कर रहा है कि पांच बी स्क्वायर को विभाजित करता है तो पांच बी को विभाजित करेगा, अर्थात ए और बी को अब पांच विभाजित करने वाला हो गया, एक पांच भी विभाजित करने वाला एक संख्या बन गया, जिसीलिए ए और बी साभाष्य संख्या नहीं रहा, साभाष्य संख्या नहीं रहा। तो समीकरण एक तथा दो से स्पष्ट है कि ए और बी साभाष्य संख्या नहीं है, अतः हमारी मान्यता गलत है, इसीलिए रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या, रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या। इतना प्रूव करने के बाद अब नीचे लिखिएगा, नीचे लिखिएगा, क्योंकि अब हमको जो प्रूव करना है ये प्रूव करना है three plus three plus two root five, तो रूट फाइव को तो प्रूव कर चुके हैं। अब उस प्रूव करने के बाद जो नीचे आया था नीचे लिखिएगा, पुनः माना three plus two root five एक परिमेय संख्या है। अब फिर लिखिएगा माना इतना बराबर m बटा एन, जहां m और n साभाष्य संख्या है। अब इसको किसी तरह से गुना करके, किसी तरह से गुना करके जिसको हम प्रूव किए हैं उसको एक साइड लाना है, बाकी जो भी बचेगा उसको एक साइड कर देना है, बाकी जो भी बचेगा एक साइड कर देना है। करने के बाद क्या कीजिएगा, देखिए कर दिए, इसके बाद यहाँ रूट फाइव बराबर कितना आ गया, m माइनस थ्री एन बटा टू एन, फाइव एक साइड आ गया। तो हम लोग पहले से प्रूव कर दिए थे कि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। यहाँ पे लिखिएगा क्योंकि रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है, इसीलिए इतना भी, क्योंकि इसके बराबर इतना आ गया तो इसीलिए इतना भी एक अपरिमेय संख्या होगा। और ये संख्या आया कहाँ था, और ये संख्या कहाँ से आया था, तो इसी संख्या से आया था। अतः इतना को परिमेय संख्या मानना विरोधाभास उत्पन्न होता है। अतः जो अतः इतना को परिमेय संख्या मानना विरोधाभास उत्पन्न होता है, इसलिए या तो आता है बोलिएगा कि थ्री प्लस टू रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है। ये भी क्वेश्चन आपका प्रूव्ड हो गया है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन इसको आप प्रूव करके बताइएगा। तो प्रूव करने के लिए पहले रूट सेवन को प्रूव करना पड़ेगा, तो रूट सेवन को आप लोग प्रूव कर लीजिएगा कि रूट सेवन एक एक अपरिमेय संख्या है। रूट सेवन एक अपरिमेय संख्या आप लोग प्रूव कर लीजिएगा, पहला तरीका जिस तरह बताए थे। रूट सेवन एक अपरिमेय संख्या है, प्रूव करने के बाद नीचे लिखिएगा पुनः माना, पुनः माना फाइव रूट सेवन एक परिमेय संख्या है। उल्टा मानेंगे, क्या मानेंगे, परिमेय संख्या, परिमेय संख्या है। क्या मानिएगा, रूट फाइव एक परिमेय संख्या है। इतना मानने के बाद, इतना मानने के बाद अब फिर से लिखिएगा माना, माना फाइव रूट सेवन बराबर एम बटा एन, एम बटा एन। इतना मानने के बाद बोल दीजिएगा कि एम और जो एन है, एम और एन क्या है, साभाज संख्या, का अभाज संख्या है, साभाज संख्या है। इतना करने के बाद आप इसको क्या गुना कीजिएगा, और गुना करने के बाद, गुना करने के बाद मेरा मकसद क्या है, रूट सेवन एक साइड आ जाए, रूट सेवन एक साइड आ जाए और बाकी सारा एक साइड चल जाए। सेवन को हम प्रूव कर चुके हैं कि एक, एक अपरिमेय संख्या है, तो इसको गुना कीजिएगा, गुना कीजिएगा तो कितना आएगा, five root seven n, five root seven n बराबर कितना आएगा, एम। हमको रूट सेवन को ही रखना है मात्र, तो रूट सेवन बराबर कितना हो जाएगा, ये पांच और एन नीचे चला जाएगा, पांच और एन क्या चल जाएगा नीचे, फाइव एन। तो यहाँ पे क्या आ गया, रूट सेवन बराबर इतना आ गया, तो रूट सेवन बराबर इतना आ गया। तो हम लोग कर चुके हैं सेवन एक अपरिमेय संख्या है, सेवन एक अपरिमेय संख्या है, तो ये भी क्या होगा, एक अपरिमेय संख्या होगा, ये भी एक अपरिमेय संख्या होगा। तो ये आया कहाँ से था, तो इसी से आया था, इसका मतलब ये भी एक अपरिमेय संख्या है। तो यहाँ फिर से लिखिएगा, चूंकि चूंकि रूट सेवन एक अपरिमेय संख्या, एक अपरिमेय संख्या है, इसीलिए m बटा पांच बटा एन भी एक अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या होगा। क्या होगा, इतना भी क्या एक परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या होगा। यहाँ पे लिखिएगा अतः, अतः फाइव रूट सेवन को, फाइव रूट सेवन को परिमेय संख्या मानना, परिमेय संख्या मानना।
विरोधाभास उत्पन्न होता है, विरोधाभास उत्पन्न होता है, विरोधाभास उत्पन्न होता है। इतना लिखने के बाद लिखिएगा विरोधाभास उत्पन्न होता है। अतः फाइव रूट सेवन एक अपरिमेय संख्या, एक अपरिमेय संख्या है। सबसे पहले क्या कीजिएगा, इसमें रूट सेवन को प्रूव कर लीजिएगा कि रूट सेवन एक परिमेय संख्या है। अब प्रूव करने के बाद जो नीचे आएगा नीचे लिखिएगा पुनः माना फाइव रूट सेवन एक परिमेय संख्या है। इसके बाद लिखिएगा फाइव रूट सेवन बराबर एम बटा एन, और जहां एम और एन सहभाज्य संख्या है। अब मेरा मकसद ये रहेगा कि तो हम प्रूव कर चुके थे उसको एक साइड लाना, तो एक साइड रूट सेवन को लाएंगे, तो रूट सेवन को लाएंगे और बाकी जो बचेगा उसको दूसरे साइड कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे कि रूट सेवन एक अपरिमेय संख्या, अतः बराबर के बाद इसके ये जो इसके बराबर में आया है ये भी एक अपरिमेय संख्या है, क्योंकि एक परिमेय संख्या एक, एक ये भी एक अपरिमेय संख्या हुआ। क्यों? क्योंकि ये दोनों आपस में बराबर हो गया। इसका मतलब ये अपरिमेय है तो ये भी अपरिमेय होगा। तो यहाँ पे लिखिएगा ये क्या है, एक अपरिमेय संख्या है, अतः इतना ये आया कहाँ से था बताइए, ये कहाँ से आया था, इसी से ना आया था। तो यहाँ पे लिखिएगा अतः इतना को परिमेय संख्या माना विरोधाभास उत्पन्न होता है, अतः फाइव रूट सेवन एक परिमेय संख्या है, फाइव रूट सेवन एक परिमेय संख्या है। तो आज तक, आज के लिए यहीं तक रहने देते हैं। आप लोगों को आशा करते हैं कि आप लोग इतना प्रूव करने के लिए सीख गए होंगे। आज के लिए यहीं तक रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।